हेलो एवरीवन तो आज हम लोग बनाएँगे paneer parwal ki sabji, जो कि बिना प्याज लहसुन यानी कि विदाउट onion गार्लिक का बनेगा। पूरा pure veg sabji है। तो इसके लिए हम लोग paneer को कुछ मीडियम साइज़ से थोड़ा ज़्यादा बड़ा काट लेंगे, इस साइज़ से काट लेंगे। और parwal को मैंने इस साइज़ से काट लिया है। और इधर ये सारे जो है वो मसाले में यूज होंगे ही। जैसे कि मैंने बोला इसमें प्याज लहसुन कुछ भी और कुछ ज़्यादा मसाले भी यूज नहीं होंगे, ये इन्हीं चीज़ों से ये बनेगा। कुछ मीडियम साइज़ का टमाटर है, ये अदरक है और कुछ जीरा है, काजू है और कुछ खड़े गरम मसाले हैं जिसमें है दालचीनी, कुछ धनिया, कुछ इलायची, कुछ काली मिर्च और कुछ लौंग है। और जो ये धनिया का पत्ता, कोरिएंडर लीव्स, ये लास्ट में यूज होगा सिर्फ टेस्ट के लिए। और इधर मैंने कढ़ाई बिठाया है। कढ़ाई जैसे कि मैंने पहले वाले वीडियो में भी मैंने बताया, मैं सब्जी बनाने के लिए सरसों और रिफाइंड दोनों तेल का इस्तेमाल करती हूँ। सरसों तेल से ज़्यादा अच्छा लगता है सब्जी, इसलिए मैं दोनों तेल का यूज करूँगी और ज़्यादा तेल यूज नहीं करना है, paneer में ज़्यादा तेल यूज नहीं होता है। तो इसको जस्ट हल्का फ्राई करना है मुझे, इसको बस हल्का फ्राई करके निकाल लूँगी। इसको ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, हल्का फ्राई करना है। बस ये हो चुका है, इसको इतने ही फ्राई करना है। और अभी मैं इसको निकाल के बाउल में रख दूँगी। और अभी मैं इसमें थोड़ा पानी ऐड करके कुछ टाइम के लिए छोड़ दूँगी। पानी ऐड करने से paneer बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो जाता है, उसका जो स्वाद होता है वो ज़्यादा बढ़ जाता है। और इधर मैं parwal को भी वैसा हल्का फ्राई करने के लिए कढ़ाई में डाल दी हुई, उतने ही तेल में ही मैं ये parwal को भी भून लूँगी, क्योंकि मैं पहले ही बता दी है ज़्यादा तेल का इस्तेमाल मैं नहीं करूँगी। और ऑयल हमारे सेहत के लिए भी अच्छा नहीं है। और इतना तेल में parwal भी भुन जाएगा अच्छी तरीके से। और स्वाद अनुसार हल्दी नमक ऐड कर लूँगी और उसको अच्छी तरीके से चला लूँगी और थोड़ा देर ढक लूँगी ताकि ये पक जाए।
और इधर मैंने जो जो मसाला दिखाया था बस उसको ग्राइंड कर लूँगी। ये मैं ग्राइंडर में अभी इसको मिक्स कर लूँगी। ये पूरा मिक्स हो चुका है। यही मसाला यूज होगा ये सब्जी में। और इधर जो paneer को मैंने पानी में डुबो के छोड़ा था, आप लोग देख सकते हो ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो गया है। ऐसे पानी में डाल के छोड़ दे कुछ टाइम के लिए ताकि paneer बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हो जाए और इसका स्वाद कुछ अलग तरीके से लगता है पानी में डालने से। और इधर मेरा parwal भी अच्छी तरीके से भून चुका है। अभी जस्ट मुझे मसाला बनाना है और इसको मैं अभी निकाल लूँगी। और मसाला बनाने के लिए कढ़ाई में सरसों का तेल थोड़ा यूज करूँगी। और जो मसाले मैंने अभी मिक्स किया था उसको इसमें डाल दूँगी। तेल गरम होने के बाद और स्वाद अनुसार हल्दी नमक ऐड कर लूँगी। और थोड़ा करी पाउडर ऐड किया है मैंने। आप लोग के पास जो करी पाउडर अवेलेबल है, ये विदाउट onion garlic curry powder मैंने ऐड किया है। आप लोग का पास जो अवेलेबल है आप लोग उसको यूज कर सकते हैं। ये विदाउट onion गार्लिक का सब्जी है, इसलिए मैंने विदाउट onion गार्लिक का पाउडर यूज किया है। और इधर जो भून के रखा था मैंने parwal और paneer, इसको मैं इसमें डाल दूंगी और उसको मसाले को इसमें अच्छी तरीके से मिला लूँगी ताकि सब तरफ अच्छी तरीके से लग जाए। और थोड़ा सा पकने के लिए इसको ढक के छोड़ दूंगी। और इसमें ज़्यादा पानी का इस्तेमाल नहीं करना है, थोड़ा ही पानी इस यूज करने से ये ज़्यादा अच्छा लगता है। थोड़ा सूखा रहेगा तो ही अच्छा लगेगा, इसलिए थोड़ा ही पानी यूज की हूँ ताकि ये जो parwal है थोड़ा वो अच्छे से पक जाए, इसीलिए मैं थोड़ा यूज की हूँ, ज़्यादा पानी यूज नहीं करना। इसको थोड़ा ढक ली थी और इस स्वाद अनुसार मैं स्वाद के लिए इसमें कोरिएंडर लीव्स ऐड कर दी हूँ और इसको जितना थोड़ा टाइम ढक के छोड़ दी थी मैं, ये पक चुका है, ये पूरा बन के तैयार है। बहुत ही ज़्यादा tasty लगता है। ये पूरा बन के तैयार है। इसको आप लोग गर्मा गर्म रोटी, तवा रोटी, नान और गर्मा गर्म चावल के साथ भी आप लोग खा सकते हो। ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है और ये pure vegetarian लोगों के लिए तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। ऐसे मैं इसको अभी गर्मा गर्म रोटी के साथ सर्व कर रही हूँ। आप लोग अपने अनुसार कुछ चावल के साथ भी खा सकते हो। तो बस यही था आज का, ये मेरा डिनर था, इसलिए मैं रोटी के साथ खाऊंगी। तो thank you for watching this video. आप लोग को कैसा लगे आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताएं। Thank you.